Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम 5thjuly 2021 की न्यूज़ आर्टिकल डिस्कस करेंगे of The Indian Express. And before starting the session please आप वीडियो को शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें चैनल को and press the bell icon. आप करंट अफेयर्स की जो वीडियोज़ हैं वो शेयर नहीं कर रहे हो अपने दोस्तों से, अपने ग्रुप्स में, ठीक है, तो ये चीज़ आप करिए एंड, uh, सभी की हेल्प होगी इससे, सभी को जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनके बारे में जानकारी दी जाएगी और क्या कुछ चल रहा है हमारे देश में और एग्जाम परस्पेक्टिव से। So let's get started with the news. सबसे पहली जो न्यूज़ है दैट इज़ रिलेटेड टू, हम newsonair की न्यूज़, uh, डिस्कस कर लेते हैं पहले। तो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पे ये थी कि जो यूनियन, uh, मिनिस्टर्स, एजुकेशन मिनिस्टर हैं, ये वर्चुअली लॉन्च करेंगे NIPUN Bharat, ठीक है, NIPUN Bharat टुडे। एंड निपुण क्या है, निपुण की फुल फॉर्म आप देख लो, N I P U N, NIPUN, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ठीक है। तो ये है यहाँ पे, let's zoom in this photograph, और ये आप देख सकते हो यहाँ पे निपुण की फुल फॉर्म है national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy and launch of the national mission on foundation foundational literacy and numeracy, ठीक है। तो एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से ये, अ, इनिशिएटिव, अ, लिया गया है। And senior officer from the school education department from all state and UTs, senior official जो डिपार्टमेंट होंगे हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन के, ये सारे अटेंड करेंगे इस इवेंट को। And department of school education, uh, and literacy जो इनके द्वारा काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया है implementation of the national education policy 2020, ठीक है। तो ये क्या करेगा, विजन इसका क्या होगा NIPUN Bharat का, to is to create an enabling environment to ensure universal acquisition of foundational literacy and numeracy, and this is to ensure that every child जो एक डिजायर्ड लर्निंग मतलब जो कॉम्पिटेंसी के लिए रीडिंग राइटिंग बेसिक जो न्यूमरेसीज है तो उसके लिए एक क्या हो, अ, बच्चा सीख सके, है ना। End of the grade 3 by 2026 to 27। जो नेक्स्ट, अ, कुछ आर्टिकल्स थे वो देख लेते हैं यहाँ पे newsonair के। तो AYUSH ministry to launch Ayurveda data set on clinical trial registry India C T R I portal today. And PM Modi to address CoWIN global conclave. तो कोविन, अ, कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव एक होगी, ठीक है। तो आप ये और डिटेल में अगर देखना है न्यूज़ तो एक बार जा सकते हैं, यहाँ पे गो थ्रू कर सकते हो। Nation, nation remember Swami Vivekananda on his death anniversary. तो कल जो थी डेथ एनिवर्सरी थी स्वामी विवेकानंद की। And 10,000 farmer producer organisation going to be formed across country. तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर का ये कहना था। फिर एक ये भी इंपॉर्टेंट था, इसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे, न्यूज़पेपर में आया हुआ है ये न्यूज़। डब्ल्यू एस जी जो।
Women and child development ministry है, इन्होंने इनवाइट किए हैं सजेशंस सारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं किस इशू पे। एक बिल आएगा 2021 का, trafficking on in person prevention care and rehabilitation, ठीक है। तो इसके जो क्लॉज होंगे उसको भी हम देख लेंगे। और सदर्न फिलिप्स में, फिलीपाइंस में क्या हुआ, 45 people killed in plane crash. और बाकी के जो न्यूज़ है, अब हम Indian Express की न्यूज़ देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये कि पाकिस्तान जो इतने टाइम से 4 मंथ से उसने पॉज किया था, जो एक्यूजेशन और अटैक्स थे न्यू दिल्ली के अगेंस्ट, इस्लामाबाद ने वो दोबारा से मतलब, आ, फिर से स्टार्ट कर दिए। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को जो बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे जमात-उद-दावा के घर के पास में, हाफिज़ सईद एज, तो उन्होंने बोला है कि वो इंडिया स्पॉन्सर्ड टेररिज्म था, है ना। तो ये इनका कहना है जो पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है मोसिद यूसुफ, इन्होंने इस्लामाबाद में बताया कि that the mastermind of the attack that killed 3 people and injured 24 is an Indian citizen and he is associated with raw research and analysis wing. तो यहाँ पे रॉ ने बोला है कि ये बेसलेस और फॉल, जो फॉल्स क्लेम है वो है और ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। बाकी जो मेन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे तो यही सब है। ऑन जून 23 24 को भी हमने ये भी न्यूज़ डिस्कस की थी कि नो जो डोवाल है, अजीत डोभाल इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, तो ये दुशांबे में थे, क्योंकि यहाँ पे क्या चल रही थी, एनएसए लेवल की जो शंघाई कॉपरेशन मीटिंग है वो चल रही थी, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एनएसए लेवल की मीटिंग चल रही थी। तो यहाँ पे डो, डोभाल ने एक एक्शन प्लान भी प्रपोज किया था against Lashkar Taiba and Jaish e Mohammed as part of the SCO framework. तो ये थी एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़। एससीओ कंट्री के बारे में मैंने काफ़ी बार बताया है और जो ऑर्गेनाइजेशन है आप बताइए इसका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था। और यहाँ पे उज़्बेकिस्तान है जो सेंट्रल एशियन एक कंट्री है, इसका जो कैपिटल है उसका नाम बताइए, ठीक है, क्योंकि जब तक हम रिवाइज़ नहीं करेंगे चीज़ों को तब तक हमें याद नहीं रहेगी। और नेक्स्ट जो यहाँ पे न्यूज़ है, draft anti trafficking bill widens scope of offences including stringent penalties. तो यही है जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे newsonair में भी कि the bill which will now be sent to the cabinet approval के लिए भेजा जाएगा ये जब पार्लियामेंट से पहले। और इसमें काफ़ी सारे डिस्कशन की बात की गई है, सारे स्टेक होल्डर के जो सजेशन है वो लिए गए हैं। And offences trafficking as well as the kind of victims of these offences, क्या यहाँ पे पेनल्टीज होनी चाहिए इंक्लूडिंग जैसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट है ना, इवन, अ, बहुत जो एक्सट्रीम नेचर के जो केसेस होंगे उसमें डेथ पेनल्टी का भी प्रावधान है। और जो ये रिकमेंडेशंस होंगी बिल की वो सबमिट करनी होंगी मिनिस्ट्री को बाय जुलाई फोर्टीन्थ। अब इसमें क्या-क्या कुछ क्लॉज जोड़े गए हैं, जैसे एक्सप्लॉयटेशन जो है इसको बोला गया है, अ, At a minimum the exploitation of the prostitution of others or other forms of sexual exploitation. तो any act of physical exploitation, forced labour, services, slavery और प्रैक्टिस सिमिलर टू स्लेवरी, ये सारे क्या होंगे इसमें आएँगे। और these are two extremely important clauses, ठीक है। ये क्या इम्पॉर्टेंट क्लॉजेज हैं, पहला ये है कि जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, ठीक है, इनको भी इंक्लूड किया गया है, will automatically bring under its scope activity such as organ harvesting. इसके अलावा फोर्स लेबर, ठीक है, जो फोर्स लेबर होता है इन विच पीपल, मतलब लोगों को क्या किया जाता है, मेनली बच्चों को, छोटे बच्चों को ले जाया जाता है या फिर यंग, यंग को भी ले, ले जाया जाता है कि आपकी हम जॉब लगा देंगे, आप हमें इतने पैसे दे देना और या फिर आ, आप ये कर दो वो कर दो तो आपके क्या करेगी जॉब लग जाएगी परमानेंटली, है ना। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं। उसके बाद क्या होता है, तो उनकी ट्रैफिकिंग होती है या फिर उनसे बंधुआ मजदूरी कराई जाती है। In which people lured with jobs and end up in other countries where their passport and documentation भी ले लिया जाता है एंड फिर वहाँ पे वो मजबूरन वश उनको काम करना पड़ता है, जैसा भी काम उनको असाइन होता है या फिर ढूंढना पड़ता है। Feed supplement reduces methane emissions by livestock. तो यहाँ पे जो फीड डेवलपमेंट है by ICAR also increases weight and milk production, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि जो मतलब काफ़ी कुछ सीरियस कंसर्न है। Cattle, buffalo, sheeps and goats in India emit an estimated 9.25 million tons of methane annually, ठीक है। तो ये साइजेबल प्रोपोर्शन है 90 मीट्रिक मीथेन का जो लाइव स्टॉक के द्वारा पूरे वर्ल्ड में क्या होती है, इमिट होती है। अब यहाँ पे जो Indian Council of Agriculture Research Institute है, इन्होंने डेवलप किया है एंटी मेथानोजेनिक फीड सप्लीमेंट, इसको बोला गया है हरित धारा, ठीक है। इसको क्या बोला गया है, हरित धारा बोला गया है, एंटी मिथेजोनिक फीड सप्लीमेंट। और ये अगर जो ये शीप होती हैं या फिर जो बोवाइन एनिमल्स होते हैं तो उनको दी जाती है। और it not only cuts down their methane emissions, ये उनके मीथेन एमिशन को तो कट डाउन करती ही है सेवनटीन टू ट्वेंटी परसेंट से, लेकिन ये क्या करती है साथ में जो मिल्क का प्रोडक्शन है वो भी हायर करती है एंड बॉडी वेट गेन भी इससे होता है। एंड एवरेज लैक्टेटिंग काउ और buffalo in India emits around 200 litres of methane per day, ठीक है। और 85 to 90 percent litres for young growing heifers 20। तो ये सारे कुछ फैक्ट हैं, आप इसको एक बार डीपली अगर स्टडी करना है तो आप देख सकते हो। तो ये है मीथेन जो है प्रोड्यूस की जाती है एनिमल्स के द्वारा और in the first of their four stomachs where the, मतलब र्यूमेन जिसे बोलते हैं ना, and where the plant material they eat, cellulose, fibre, starch, sugars get fermented on to और broken down by micro organism prior to further digestion and nutrient absorption. तो ये है हरित धारा, ठीक है। और ये क्या करेगी, प्रोटोजोआ जो है, जो र्यूमन में जो प्रोटोजोआ माइक्रोब्स है उनकी पॉपुलेशन को क्या कर देगा, ये डिक्रीज करेगा और रिस्पॉन्सिबल होगा हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए and making it available to of reduction of carbon dioxide to methane. तो ये सब है इसमें। अब हम आई सी ए आर के बारे में भी अभी देख लेते हैं, ठीक है। सिक्सटीन ऑफ जुलाई 1929 को ये इस्टेब्लिश हुई थी। कब हुई थी? 16 जुलाई 1929 को। और एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है ये। Logo of the Indian Council of Agriculture Research ये भी देख सकते हो, uh, ठीक है। तो ये है एंड मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंतर्गत ही आती है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और बाकी के जो एक यशपाल कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है, यशपाल कमेटी, तो वो आप याद रखना, ठीक है। The committee to advise on renovation and rejuvenation of higher education, तो इन्होंने ही रिकमेंड किया था कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होनी चाहिए, the National Commission for Higher Education Research which would be unified supreme body, है ना, जो जितने भी हायर एजुकेशन में सारी ब्रांचेस होती है एग्रीकल्चर स्टडी से रिलेटेड, तो उसके लिए एक हाईएस्ट बॉडी होनी चाहिए, अपेक्स बॉडी होनी चाहिए। तो अभी फाइनली फिर presently regulation of agriculture education is the mandate of I C A R, ये सबसे बड़ा मैंडेट है। दूसरा क्या है, वेटरनरी काउंसिल ऑफ इंडिया भी है and Indian Council of Forestry Research and Education, ठीक है। तो ये यशपाल कमेटी की जो रिकमेंडेशन थी यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे ये इंक्लूड कर दी गई थी और बहुत इंपॉर्टेंट थी। देन हम्म, यहाँ पे देख लेते हैं लेट द मार्केट वर्क, तो काफ़ी बेहतरीन आर्टिकल ये लिखा है अशोक गुलाटी एंड आयुषी खुराना ने मिलकर। गुलाटी कौन है? इन्फोसिस के चेयर प्रोफेसर हैं for agriculture and Khurana is the researcher at I C R I E R, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया है मेनली जो cooperative deliver during operation flood entry of private sector unleash creativity and competition. तो ये हमारे जो डेयरी सेक्टर है उसके बारे में ये आर्टिकल है पूरा। आर एस सोधी का नाम आपने सुना होगा, सुना है? ये कौन है? अमूल के एमडी हैं, ठीक है, अमूल्स मैनेजिंग डायरेक्टर। तो अमूल, अमूल ने अभी क्या किया है, it has just raise its milk prices for consumer by rupees two पर टू लीटर, है ना, and this has become national news. तो अभी क्योंकि इन्होंने इंक्रीज़ किया है तो ये बोल रहे हैं कि क्या होगा, ऑलरेडी मतलब ये जो आरबीआई की टॉलरेंस लिमिट है सिक्स परसेंट, उससे ये क्रॉस कर रहा है। और डेयरी फार्मर ये milk prices is not commensurate to increase in their feed and other cost, तो उनको भी ऐसा लग रहा है कि मतलब इससे हुआ क्या। लेकिन यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि अमूल के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इनका ये कहना है कि हमने मतलब ये जो इंक्रीज़ किया है इसके हम हमारी जो लॉजिस्टिक और पैकेजिंग कॉस्ट है उसको भी ये फुली कवर नहीं कर रहा है ना, क्योंकि लॉजिस्टिक और पैकेजिंग कॉस्ट में हमारा बहुत ज़्यादा खर्चा वैसे ही हो जाता है। और बहुत सारे जो बाकी के जो मीडिया आउटलेट है वो उसको डिबेट कर रहे हैं इस इशू को, will push up this push up will C P I further causing inflationary pressure which may soon force the R B I to change its accommodative stance on uh, monetary policy. I hope ki you guys are aware of the what is the repo rate, what is the um, रिजर्व रेशियो रेट और आरआरआर के अलावा एक अकोमोडेटिव स्टेंस होता है, ये क्या होता है, तो इन सब टर्मिनोलॉजी ये बेसिक है, मतलब ये एक जार्गन टर्म है of, uh, economy that is used by the RBI in time to time. तो आपको इनके बारे में तो पता होना ही चाहिए कि क्या है। अकोमोडेटिव स्टेंस यहाँ पे आया है न्यूज़ में, which may soon force the RBI to change its accommodative stance on monetary policy. तो इसका मतलब क्या होता है, समायोजित दृष्टिकोण, कि मतलब आरबीआई ने क्या कर रखा है, जित एक एक सही तरीके से जो डेवलपमेंट है वो मतलब चलता रहे, धीमे धीमे सस्टेन्ड डेवलपमेंट होता रहे, तो इसको मेंटेन करने के लिए लंबे समय तक क्या कर रखा है, जो अकोमोडेटिव स्टेंस है इसको जारी रखेगा। मतलब आरबीआई को जब भी ज़रूरत होगी तो वो क्या करेगा, मॉनेटरी सिस्टम में पैसा डालने के लिए जो, अ, रेट्स है उनको क्या करेगा, उनको कट करेगा, ठीक है। तो ये एक अकोमोडेटिव स्टेंस होता है। तो यहाँ पे क्या है, मिल्क की अगर हम बात करें, is an important case study for our overall agriculture sector, है ना। मिल्क जो है, अगर मिल्क की बात करें, मिल्क ये हमारे जो, अ, biggest agri commodity in terms of value, अगर हम साथ में देखो वीट को, ठीक है, पैडी को, पैडी that means rice को, और हम किसको, शुगर केन को अगर एक साथ कंबाइंड भी कर लें तो इनकी मिला के जितनी वैल्यू आएगी उससे ज़्यादा अकेले सिंगल किसकी आ जाती है, मिल्क की वैल्यू आ जाती है, ठीक है। और दूसरी बात, पहली बात तो ये हो गई इन टर्म्स ऑफ वैल्यू, है ना। दूसरे, दूसरा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बोला है, हाँ, इंडिया क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मिल्क है। हम क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मिल्क है पूरे वर्ल्ड में। और एस्टिमेटेड प्रोडक्शन जो होता है 200 मिलियन टन्स होता है 2020, अ, से 2021 का जो था, और इससे भी अबव हम कॉम्पिटिटर बन सकते हैं यूएस के और बहुत सारे मतलब बाकी के जो कंट्रीज़ हैं उन, उनसे हमेशा हम आगे ही अपने को मेंटेन रख सकते हैं। थर्ड पॉइंट यहाँ पे जो इनके द्वारा बोली गई है ऑथर के द्वारा कि जो हमारा डेयरी सेक्टर है वो डोमिनेट करता है किस में, बाय स्मॉल होल्डर्स, ठीक है। स्मॉल होल्डर्स यहाँ पे हैं। स्मॉल होल्डर्स मतलब क्या होता है, इनकी जो साइज़ है मतलब या जो हर्ड साइज़ है, मतलब यहाँ पे कितने 4 से 5 एनिमल ही हैं, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ पे। फोर्थ जो है इम्पॉर्टेंट, देयर इज़ मिल्क में क्या एमएसपी होता है, नहीं होता है, तो नो एमएसपी, ठीक है, no MSP on milk, minimum support price milk पे नहीं होता है। तो ये 4 भी बताए गए हैं। दूसरा ये बताया कि एमएसपी तो नहीं होता है मिल्क के लिए, लेकिन ये एक, किस तरीके का है, contract between company and the farmer हो गया ये एक तरीके से, है ना, कि कंपनी किससे कर रही है, फार्मर से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, और जो प्राइस ऑफ मिल्क होते हैं वो डिटरमिन्ड होते हैं किससे, जो ओवरऑल फोर्स होती है डिमांड एंड सप्लाई की। अब जैसे मार्केट में कोविड नाइन्टीन के टाइम में आपने देखा होगा कि जो मिल्क था, है ना, आपके घर में जो दूध वाला था या फिर आपको, अ, जो एसेंशियल चीज़ें थी आप उसको लेने के लिए ग्रॉसरी, उसमें आप मिल्क लेके आते थे, है ना, तो वो तो कभी भी हमारा इम्पैक्ट नहीं हुआ, चाहे कुछ भी कितने भी वेव्स आए या कुछ हो। तो मिल्क इंडस्ट्री जो है हमारी ग्रो की है काफ़ी ज़्यादा। और यहाँ पे ये कि डिमांड और सप्लाई जो है उसमें, अ, सप्लाई भी बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, जब क्या होगी और ज़्यादा डिमांड होगी। And increasing cost of production enters हो दी सप्लाई साइड, लेकिन हम डिमांड साइड को कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते। और ओवरऑल ग्रोथ बताएँ डेयरी सेक्टर की लास्ट ट्वेंटी ईयर्स में तो फोर टू फाइव परसेंट है पर एनम, है ना, four to five percent per annum, and it has accelerated six percent ये बढ़ी है, है ना। Cereals have been growing at about one six percent annum over the same period. अब ऑपरेशन फ्लड जो था, तो ये क्या थी यहाँ पे, मतलब ऑपरेशन फ्लड स्टार्टेड नाइनटीन सेवेंटीज़, तो यहाँ से स्टार्ट हुआ इस सेक्टर में ट्रांस ट्रांसफॉर्म होना। और किसके द्वारा था ये चलाया गया था, जो कोऑपरेटिव मॉडल जिन्होंने एक तरीके से इनोवेशन किया था, वर्गीस कुरियन, ठीक है, वर्गीस कुरियन के द्वारा ये चलाया गया था। And he change the structure of the sector. However even after five decades cooperative processed only ten percent of the overall milk production. और अभी जो इंडिया है उसको डबल इंजन फोर्स लगानी होगी to organised private sector to process another ten percent. तो ये है। एंड अब ये है यहाँ पे कि प्राइवेट सेक्टर की अगर हम बात करें तो 1991 के जो रिफॉर्म्स हुए थे तभी हमने प्राइवेट सेक्टर को भी इजाज़त दी थी कि वो यहाँ पे आ सकते हैं। और फुली जो किया गया 2002 से 3 में, मतलब अटल बिहारी वाजपेयी जी की जब सरकार थी तब आई, उस टाइम पे भी जो डेयरी सेक्टर था वो कम्प्लीटली क्या हो गया, डी लाइसेंस्ड हो गया था। और मिल्क प्रोडक्शन में उस टाइम पे जो ग्रोथ रेट थी 4.7 परसेंट देखने को मिली, जो फाइनेंशियल ईयर हमारा 2004 और 2014 वित्तीय वर्ष था, ठीक है। और ये जो 2015 और 2021 का जो फाइनेंशियल ईयर है वहाँ पे 6 परसेंट देखने को मिली है। और जो एनडीडीबी की रिपोर्ट है इन्होंने बोला है कि capacity created by private dairy companies in the last 15 years is equivalent to capacity setup by cooperatives in 30 years. तो जो कैपेसिटी थर्टी तीस सालों में कोऑपरेटिव ने बिल्ड की है वो पंद्रह सालों में प्राइवेट डेयरी कंपनीज ने कर दी है। अब इसमें बहुत सारे जो प्राइवेट सेक्टर डेयरी कंपनीज हैं, स्टार्टअप हैं, वो वो भी आगे आ रहे हैं। हस्तुन एग्रो प्रोडक्ट्स लिमिटेड है, ठीक है, तमिलनाडु बेस्ड एक largest private sector dairy company है इंडिया की विद मिल्क प्रोक्योरमेंट, और ट्वेंटी प्रोसेसिंग प्लांट्स हैं इनके। और ये क्या है, nineteen ninety five when cooperatives dominated the fluid milk market. Currently H A P, H A P क्या है, H A P Hastun agro products, ठीक है। तो इन्होंने ये क्या करते हैं, वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स जो है जिसमें चीज़, आइसक्रीम, कर्ड, ये सब चीज़ें होता है। इसके अलावा जो प्राइवेट डेयरी कंपनीज और हैं जैसे पराग मिल्क फूड्स लिमिटेड का नाम सुना होगा आपने, है ना। आप कहाँ से लेते हो, आपने क्या आनंदा की वो दही खाई है, आनंदा उत्तर प्रदेश, दूध dairy limited, heritage sorry है हेरिटेज फूड्स लिमिटेड, ठीक है, heritage foods limited, Prabhat dairy Maharashtra में, हेरिटेज फूड लिमिटेड हैदराबाद में, दूधला डे, डेयरी लिमिटेड हैदराबाद, और Nestle India limited can procure ten to twenty L L P D of milk. Startup के भी बारे में यहाँ पे बताया गया है कि जो डेयरी प्रेन्योर्स हैं, है ना, इंटरप्रेन्योर्स बोलते हैं, और जो डेयरी उद्योग में उनको डेयरी प्रेन्योर्स बोल दिया गया है, have come in promising a farm to home experience of milk.
कंट्री डिलाइट जैसे है तो कंट्री डिलाइट क्या कर रहा है, फ्रेश मिल्क डिलीवर कर रहा है, मतलब घर घर जाके, ठीक है, consumer door steps and gives quality testing kits at home. इसके अलावा जो स्टेल लैब टेक्नोलॉजीज़ है ये भी डिजिटाइज कर रहे हैं डेयरी सप्लाई चेन को इंडिया में। ट्रेसेबिलिटी ये कर रहे हैं मिल्क सप्लाई चेन की फॉर डेयरी कंपनीज, और ये इन्होंने कैटल हेल्थ को डिजिटाइज कर दिया है, मिल्क प्रोडक्शन को, मिल्क प्रोक्योरमेंट को, मिल्क टेस्टिंग को, कोल्ड चेन मैनेजमेंट को through the internet of things और सेंसर बेस्ड स्मार्ट मो क्लाउड, ठीक है। तो कंपनी जो है currently it's touching 11.5 million litres of milk, हर दिन का जो है इनका कितना 11.5 मिलियन लीटर्स ऑफ मिल्क और 2.6 मिलियन जो फार्मिंग है उनको ये क्या कर रहा है, फार्मर्स को बेनिफिट दे रहा है, और one million cattle in about thirty five thousand Indian village. तो ये सब है। एंड जो इंडिया की बात करें तो Indian grassland and forest sorry fodder research institute है, जो इनका विज़न ट्वेंटी फिफ्टी है, इसमें ये एस्टिमेट किया गया है कि इंडिया में 2030 तक 30% डिफिसिट देखने को मिलेगा। किसका डिफिसिट? ग्रीन फॉडर डिफिसिट, ठीक है। तो हाइड्रो ग्रीन्स इसके लिए एक क्या है, एग्री स्टार्टअप है। एंड एग्री स्टार्टअप इन्होंने सोल्यूशन भी दे दिए हैं कि किस तरीके से हम आने वाले टाइम में जो है ग्रीन फॉडर डिफिसिट से बच सकते हैं। इसके लिए एक इनिशिएटिव है कंबाला, ठीक है, कंबाला। तो कंबाला क्या है, एक हाइड्रोपोनिक ग्रीन फॉडर यूनिट है और ये फार्मर्स को अलाउ करती है कि ये क्या कर सकते हैं, फ्रेश ग्रीन फॉडर को मतलब विद इन सॉइल, विद मतलब विदाउट विदाउट सॉइल, बिना किसी मिट्टी के कंट्रोल इन्वायरमेंट में और बिल्कुल कम पानी में, लिमिटेड वाटर रिसोर्सेज भी रहेंगे, तभी भी ये क्या कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और 130 यूनिट्स इनकी अभी इंस्टॉल्ड हैं across the country to overcome the green fodder deficit in a cost effective way. कुछ अलग जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनके बारे में भी बात की गई है। Sex semen technology help in predetermining the sex of offspring of sorting X and Y chromosome from the natural sperm mix. And ये है कि जो प्राइसेस है वो मार्केट फोर्सेस के द्वारा डिटरमिन किए जाएँगे और मार्जिनल सपोर्ट इसमें गवर्नमेंट और कोऑपरेटिव का होगा और मेजर फोकस जो होना चाहिए वो इनोवेशन पे होना चाहिए कि कॉस्ट को कट डाउन किया जाए, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जाए, फूड सेफ्टी को इंश्योर किया जाए, ग्लोबली कॉम्पिटिटिव हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं डेयरी प्रोडक्ट्स वो बने। ये हमारे फार्मर्स के लिए भी हेल्पफुल होंगे और कंज्यूमर के लिए भी हेल्पफुल होंगे। एंड कोऑपरेटिव ने इस दिशा में ऑपरेशन फ्लड के टाइम से लेकर अभी तक भी वो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। हमारे जो प्राइवेट सेक्टर है, enter in this sector in a big way has open the gates of other activity and competition. उन्होंने भी अदर एक्टिविटी, ये तो ये सब है। देन यहाँ पे क्लीन अप इन बोर्ड रूम, तो ये IndianExpress के कुछ अभी जो खुलासे ये करते हैं, है ना, बहुत अच्छे है इन्वेस्टिगेशन इनकी। तो इसमें क्या किया गया था कि जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं, जो जितने भी मेजर पी एस यूज़ हैं, ठीक है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, तो उसमें ये बोल रहे हैं कि वो इंडिपेंडेंट नहीं है और वो कहीं ना कहीं या तो किसी पॉलिटिकल पार्टी के इन्फ्लुएंस में। और यहाँ पे ये बोला गया कि जनवरी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू Uh, 172 independent directors in 1988 public sector entities, 86 serving and 67 PSU boards are linked to the ruling party. ठीक है, तो ये बोला है इन्होंने। And the selection of independent director of P S U has not remained independent, कि जो पी एस यू का सिलेक्शन है वो इंडिपेंडेंट नहीं रह पाया है, ऐसा किसने बोला था दो साल पहले? Indian Institute of Corporate Affairs ने ये बोला था। ठीक है, तो अभी सेबी ने क्या किया, न्यू रूल्स सीक किए हैं कि इस इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स फ्रेमवर्क को ये क्या करेगा, रोबस्ट करेगा और ये इफेक्टिव होंगे जनवरी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू से। इसमें क्या होगा, अपॉइंटमेंट होगा और रिमूवल होगा of independent director has to be carried out through a special resolution of share holders. ठीक है, तो ये सब इसमें होंगे। Higher threshold for the appointment and removal of independent director certainly welcome. और ये है बैटलिंग इन्फ्लेशन में ये है कि सेंटर uh, को अपने जो इम्पोर्ट टैरिफ है उसको कम करना होगा और एक्साइज ड्यूटी को रिड्यूस करना होगा on diesel instead of reinstituting trade controls, है ना। क्योंकि अभी जो हमारा फार्म सेक्टर है वो देखो पिछले साल तो पैंडमिक जो इंड्यूस्ड इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ था उस टाइम पे हमारा जो फार्म सेक्टर है वो ग्रो किया था। क्यों? बम्पर हार्वेस्ट उस टाइम पे क्रॉप मतलब हमारे यहाँ पे सीज़न था और इंटरनेशनल फूड प्राइस भी बढ़े थे, है ना। लेकिन अभी अगर हम बात करें तो दिस में थर्टी थ्री परसेंट जो मतलब रेनफॉल है सेवेंटी फोर परसेंट से अबव चला गया है और अभी कोई भी फेवरेबल कंडीशन चार से।